नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं। मैं हूं राजमोहन तिवारी। 2024 लोकसभा चुनाव को लेकर बिहार की राजनीति में खूब दांव पेच देखने को मिल रहे हैं। खासकर राजनीतिक पार्टियों में जो सिटिंग एमपी हैं उनको टिकट बचाने का, तो जो नए दावेदार हैं वो टिकट हासिल करने को लेकर जद्दोजहद करते दिखाई दे रहे हैं। लेकिन बिहार की राजनीति में सबसे ज्यादा चर्चा लोक जनशक्ति पार्टी की, वो लोक जनशक्ति पार्टी जो 2019 में 6 सीटों पर जीतकर संसद भवन पहुंची, लेकिन अब उस पार्टी के अंदर बिखराव हो गया है। एक तरफ पारस हैं तो दूसरी तरफ chirag paswan, दो धड़ों में बट चुकी इस पार्टी में किस गुट को कितनी सीटें मिलेंगी और कौन-कौन सी वो सीटें होंगी, इसको लेकर उहापोह की स्थिति बरकरार है। लेकिन जिन सीटों पर 2019 में लोजपा ने चुनाव लड़ा था, उन सीटों पर दावेदारी दोनों ही खेमों से खूब की जा रही है। इनमें छह की छह सीटों पर नाम तो खूब चल रहे हैं, लेकिन सबसे ज्यादा जो चर्चा है वो हाजीपुर और वैशाली को लेकर है। हाजीपुर से जो मौजूदा सांसद हैं वो पशुपति पारस, लेकिन चिराग ने तो दावा ठोक दिया है। उन्होंने साफ कहा है कि वो इस बार अपना कैंडिडेट वहां उतारेंगे, हो सकता है खुद उतर जाएं। लेकिन वही बात अगर वैशाली की करें तो वैशाली से जो सांसद हैं Veena Devi, लोजपा के टिकट पर जीती थी, लेकिन जब पार्टी में बिखराव हुआ तो पारस गुट के साथ चली गई। लेकिन जिस तरीके का राजनीतिक परिस्थिति अभी एनडीए के अंदर देखने को मिल रहा है, उससे एक अनुमान ये लगाया जा रहा है कि यह सीट हो सकता है कि अगर लोजपा को जानी है तो चिराग गुट को चली जाए। ऐसी परिस्थिति में Veena Devi के लिए भारी समस्या खड़ी होती दिखाई दे रही है। हालांकि चर्चाएं तो खूब है कि एनडीए से इस सीट पर बीजेपी भी कैंडिडेट उतार सकती है, लेकिन क्योंकि सिटिंग सीट ये लोजपा की है तो दावेदारी मजबूत है, लेकिन Veena Devi को टिकट इस बार मिलेगा इसको लेकर संशय भी बरकरार है। दावेदारों की कमी नहीं है और इस सूची में एक और नया नाम जुड़ता दिखाई दे रहा है। वैशाली में इस बार चुनावी मैदान में कूदने को लेकर एक और नया नाम उभर कर सामने आया है और वो जो नया नाम है वो है विनीता विजय। विनीता विजय जो पहले कांग्रेस की नेत्री हुआ करती थी, कांग्रेस के टिकट पर मुजफ्फरपुर विधानसभा, मुजफ्फरपुर लोकसभा में भी चुनाव लड़ चुकी हैं, लेकिन उन्होंने अपने पति अमर पांडे के साथ जाकर chirag paswan से मुलाकात की है और उनकी इस मुलाकात को बेहद अहम और महत्वपूर्ण भी सूत्र बता रहे हैं। और साफ तौर पर इशारा जो है वो Vaishali Loksabha सीट को लेकर है। देखिए, लोजपा में टिकट हासिल करने के लिए वीणा देवी भी चिराग पासवान से अक्सर अब मुलाकात करते रहती हैं। इसके अलावा साहेबगंज के विधायक राजू सिंह हो या फिर बीजेपी के पूर्व विधायक सुरेश शर्मा हो, इसके अलावा जो पूर्व मंत्री कांटी के पूर्व विधायक अजीत कुमार की बात करें, बीजेपी सिंबल पर उनकी भी खूब चर्चा चलते रहती है। लेकिन इन सब के बीच में अब नया नाम उभर कर सामने आया है और वो नाम है विनीता विजय। रघुनाथ पांडे बिहार सरकार के पूर्व मंत्री और मुजफ्फरपुर की राजनीति के भीष्म पितामह कहे जाने वाले रघुनाथ पांडे की पुत्र वधू हैं विनीता विजय, और उनके जो पिताजी थे वो भारत सरकार में रक्षा मंत्री भी रहे, ललित विजय सिंह। और ऐसे में राजनीतिक घराने से ताल्लुक रखने वाली विनीता विजय की चर्चा अब Vaishali Loksabha के अंदर खूब जोर पकड़ने लगी है, जब से उन्होंने चिराग पासवान से मुलाकात की है। रघुनाथ पांडे एक बड़े बिजनेसमैन रहे, अब उनके बेटे अमर पांडे जो हैं वो पूरा व्यापार संभालते हैं, साथ ही साथ कोऑपरेटिव बैंक मुजफ्फरपुर के चेयरमैन भी हैं। और पैसे के मामले में कहा जाता है कि उत्तर बिहार के जो सबसे बड़े धनकुबेर हैं उनमें इनका नाम भी शुमार है। और ऐसे में चिराग पासवान से जो इनकी मुलाकात हुई है उसके बाद यही चर्चा छिड़ गई है कि वैशाली में विनीता विजय भी खूंटा गाड़ने को तैयार हैं, मैदान में उतरने के लिए चिराग पासवान से उनकी मुलाकात हुई है। देखिए, एनडीए में कई दावेदार उभर कर वैशाली में आए हैं। इस सीट पर लंबे समय से राजपूत चुनाव जीतते रहे हैं, लेकिन इस बार के चुनावी आ, समय से पहले ही भूमिहारों ने वैशाली में खूब जोर की दावेदारी पेश की है और एनडीए से इनकी दावेदारी सबसे ज्यादा मजबूत भी दिखाई दे रही है। और ऐसी परिस्थिति में विनीता विजय का जो मुलाकात है अपने पति अमर पांडे के साथ चिराग पासवान से, वो बेहद महत्वपूर्ण बताया जा रहा है। और कहा जा रहा है कि जिस प्रकार की राजनीतिक परिस्थितियां वर्तमान में बनी हैं, नीतीश कुमार अब महागठबंधन में हैं, नया इंडिया गठबंधन बन चुका है, ऐसी परिस्थिति में अब वैशाली की लोकसभा सीट पर दावेदारी को लेकर अमर पांडे और विनीता विजय भी पूरी तरह से तैयार हो गए हैं, चुनाव लड़ने को बेताब दिखाई दे रहे हैं। देखिए, वैशाली की सीट किसके खाते में जाएगी, बीजेपी खुद वहां अपना कैंडिडेट देगी या फिर यह सीट फिर से लोजपा में चिराग गुट को मिल जाएगी, ये अपने आप में बड़ा सवाल जरूर है। लेकिन वैशाली के अंदर इस बार दावेदारी को लेकर खूब मारामारी देखने को अभी से मिल रही है। किसको सीट मिलेगी, किसको नहीं मिलेगी, कौन उभर कर सामने आएगा, लेकिन विनीता विजय की मुलाकात ने अन्य दावेदारों के लिए बड़ी मुश्किल वहां पर खड़ी कर दी है। बने रहिए Live Bihar के साथ, तमाम अपडेट हम आप तक पहुंचाएंगे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।